Hello everyone, welcome to learn with Shaifali. तो आज हम करने वाले हैं इस पोएम की Explanation पढ़ेंगे जिसका नाम है a slumber did my spirit seal. तो ये छोटी सी पोएम है, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और बहुत ही इजी पोएम है। एक बार अगर आपको टाइटल का मीनिंग पता चल गया तो। तो टाइटल का क्या मतलब है कि a slumber did my spirit seal. Slumber का क्या मतलब होता है? स्लैम्बर का मतलब होता है डीप स्लीप, ठीक है। डिड माई, एक डीप स्लीप ने क्या किया है, स्पिरिट को क्या कर दिया है, सील कर दिया है। स्पिरिट मतलब सोल, हमारी जो सोल आत्मा होती है उसको क्या कर दिया है, सील। सील का मतलब क्या होता है, लॉक कर देना। तो टाइटल का क्या मतलब होगा कि डीप स्लीप ने क्या किया है, उनकी स्पिरिट को क्या कर दिया है, उनके सोल को क्या कर दिया है, लॉक कर दिया गया है। अब डीप स्लीप का क्या मतलब है कि death of the loved one, कि किसी की डेथ हो गई है और उनको जो ऑथर हैं उनको क्या है, शॉक लग गया है, जिसकी वजह से उनको, उनकी स्पिरिट जो है वो लॉक हो चुकी है, ठीक है। और पोएट का क्या नाम है, that is William Wordsworth, ठीक है। तो उनकी स्पिरिट को लॉक कर दिया। अब सबसे पहले ब्लू बॉक्स हम पढ़ते हैं। ब्लू बॉक्स में क्या गिवन है हमें कि this poem is about the death of the loved one. ये पोएम किस बारे में है कि जो विलियम हैं, जो ऑथर हैं हमारे, उनकी एक लव्ड वन की क्या हो गई है, डेथ हो गई है। How does the poet feel when he think about her death. तो अब पोएट को कैसा फील हो रहा है जब भी वो उनकी डेथ के बारे में सोच रहे हैं, ये हम इस पोएम में पढ़ेंगे। और ये हम पढ़ने वाले हैं कि how does he imagine her to be after death. और अब वो उन्हें कहाँ इमेजिन करते हैं, अब उनकी डेथ हो चुकी है तो अब वो उन्हें कहाँ पे इमेजिन कर रहे हैं कि अब वो कहाँ पर हैं इस समय, ठीक है, उनकी सोल कहाँ पे है, ठीक है। तो जैसे हमारे साथ भी होता है कि एकदम से शॉकिंग न्यूज़ हमें मिलती है कि हमारे किसी लव्ड वन की जो है डेथ हो गई है, तो हमें यकीन नहीं हो पाता कभी कभार कि उनकी डेथ हो गई है। तो वही चीज़ यहाँ पे किसके साथ हो रही है, विलियम वर्ड्सवर्थ के साथ हो रही है, ठीक है। तो चलिए लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं हम। A slumber did my spirit seal. अब जो, जो लव्ड वन की डेथ हो गई है वो अब डीप स्लीप में चली गई हैं, गहरी नींद में अब वो सो चुकी हैं, अब वो कभी वापस नहीं आएंगी। तो जिसकी वजह से उनको क्या हुआ है, उनकी स्पिरिट जो है वो क्या हो गई है, वो लॉक हो गई है, उनको शॉक लग गया है। I had no human fear. आज से पहले जब तक इनकी डेथ नहीं हुई थी, इनके लव्ड वन की डेथ नहीं हुई थी, तब तक इन्हें कभी भी ह्यूमन फियर नहीं था। ह्यूमन फियर का क्या मतलब होता है? ह्यूमन फियर का ये मतलब हो गया कि हम, हमें लाइफ, डेथ, इन सब चीज़ों से बिल्कुल भी डर नहीं लगता था, ठीक है। तो उनको इन सब चीज़ों से बिल्कुल भी डर नहीं लगता कि ह्यूमन फियर जो होता है, किसी किसी की लव्ड वन की डेथ हो सकती है, उन्होंने कभी भी ऐसा अपनी लाइफ में नहीं सोचा था। उन्होंने हमेशा अपनी लाइफ को क्या लिया है, ग्रांटेड लिया है, फॉर ग्रांटेड लिया उन्होंने हमेशा अपनी लाइफ को। इसी वजह से उन्हें इससे पहले कभी भी ह्यूमन फियर्स नहीं लगता था। He does not have any human fear.
She seem a thing that could not feel the touch of the earthly air. ये उनकी बात हो रही है जिनकी लव्ड वन, विलियम की जो लव्ड वन है उनकी डेथ हो गई है, उनके बारे में बोल रहे हैं कि अब जब वो पास्ड अवे हो चुकी हैं, अब जब उनकी डेथ हो चुकी हैं, तो आप इस रियलिटी को जो है वो एक्सेप्ट नहीं कर पा रहे, क्योंकि उन्होंने ऐसा कभी सोचा ही नहीं था कि वो उनसे इतनी दूर चली जाएंगी, एक गहरी नींद में वो चली जाएंगी, उनसे इतनी दूर हो जाएंगी। She seems a thing that could not feel. अब जो, अब जो ये टाइम है अर्थ पे, एज वाला टाइम कि हमारी एज बढ़ रही है, कम हो रही है, ये सब चीज़ें जो हैं वो फील नहीं कर सकती हैं क्योंकि उनकी डेथ हो चुकी है। The touch of the earthly year, earthly year का मतलब क्या होता है, जो अर्थ पर जो टाइम चल रहा है उसको फील नहीं कर पाएंगी अब, क्योंकि उनकी डेथ हो चुकी है। ठीक है, इतना क्लियर हो रहा है। तो अब तक हमने क्या पढ़ा कि उनके लव्ड वन की डेथ हो गई है। पहले उन्हें इन सब चीज़ों से बिल्कुल डर नहीं लगता था, वो अपनी लाइफ को फॉर ग्रांटेड लेते थे हमेशा। अब जब उनकी डेथ हो चुकी है तो वो जो अर्थ का जो टाइम चल रहा है उसको फील नहीं कर पाएंगी, वो अब इन सब चीज़ों से बहुत परे हो चुकी हैं, उन सब चीज़ों से बहुत अलग हो चुकी हैं। ठीक है, अब उनको इतना बड़ा शौक लगा है, उनके लव्ड वन की डेथ हो गई है, क्योंकि उन्होंने हमेशा अपनी लाइफ को क्या लिया है, फॉर ग्रांटेड ही लिया है। ठीक है, आगे देखते हैं। अब ये उनकी बात हो रही है जिन, जिनके लव्ड वन की डेथ हो चुकी है। तो आप क्या बोल रहे हैं कि no motion has she now. अब उनकी डेथ हो गई है तो कोई मोशन नहीं हो रहा होगा उनकी बॉडी में। ठीक है, नो फोर्स, कोई भी वो काम नहीं कर पाएंगी, चल नहीं पाएंगी, कुछ भी नहीं कर पाएंगी। ठीक है, कोई भी मोशन नहीं है अब उनकी बॉडी में। शी नाइदर हियर और सी, अब वो देख भी नहीं पाएंगी और सुन भी नहीं पाएंगी कुछ। ठीक है, तो अब ये उनको यहाँ पे बोला गया ना, how does he imagine her to be after that. अब उनकी डेथ हो चुकी है तो अब उनको वह कैसे इमेजिन कर रहे हैं, अब वो ऐसे इमेजिन कर रहे हैं कि अब वो चल नहीं सकती, कोई मोशन नहीं हो रहा है, वो सुन भी नहीं सकती, वो देख भी नहीं सकती, और अर्थली ईयर को क्या है वो फील भी नहीं कर सकती। ठीक है, roll round in the earth diurnal course, earth diurnal course, इसका क्या मतलब होता है, मतलब डेली, डेली में जो अर्थ का रोटेशन होता है ना, तो हम उस चीज़ को फील कर पाते हैं। अर्थ रोटेट कर रहा है डेली, अपने एक्सिस पे क्या कर रहा है, ऑन इट्स एक्सिस पे क्या कर रहा है, रोटेट कर रहा है। ठीक है, तो अब क्या होता है कि जब किसी की डेथ हो जाती है तो क्या होता है, एक कॉफिन होता है, उसमें उनको लिटा के अर्थ में मिट्टी के अंदर दबा दिया जाता है। ठीक है, अर्थ के अंदर क्या करते हैं, दबा दिया जाता है। तो इसमें वही चीज़ बोल रहे हैं कि अब जो अर्थ रोटेट हो रही है, अब वो भी उनके साथ क्या हो रही हैं, रोटेट होंगी। ठीक है, अब वो गहरी नींद में जा चुकी हैं, अर्थ के अंदर हैं, तो जैसे जैसे अर्थ रोटेट होगी वो भी उनके साथ रोटेट होगी अर्थ के साथ। With rock stones and tree, जैसे अर्थ पे रॉक्स हैं, पत्थर हैं, वो भी अर्थ के साथ साथ क्या करते हैं, रोटेट होते रहते हैं, स्टोन्स भी रोटेट होते रहते हैं अपनी जगह पे, वैसे ही जैसे ट्रीज़ भी रोटेट होते रहते हैं, हिलते नहीं हैं अपनी जगह से, वैसे ही उनकी जो लव्ड वन है वो भी अर्थ के साथ क्या करती रहेंगी, रोटेट होती ही रहेंगी। ठीक है, वो उनके अंदर कोई मोशन नहीं है, वो कुछ सुन नहीं सकती, देख नहीं सकती, कोई एक्टिविटी नहीं कर सकती परफॉर्म। तो ये सब चीज़ें ही इसके अंदर वो इमेजिन कर रहे हैं कि अब वो अर्थ के साथ क्या करेंगी, रोटेट करेंगी डेली बेसिस पर, डेली डेली जैसे जैसे अर्थ रोटेट होती है। ठीक है, अब वो अर्थली जो टाइम है, अर्थ पर टाइम है, हमारा जो एज चेंज होता है, सारी चीज़ें जो चेंज होती रहती है, वो उन सबको क्या कर पाएंगी, फील नहीं कर पाएंगी। ठीक है, उन्होंने ये जो टाइटल दिया है a slumber did my spirit seal, अब आपको इस पोएम को पढ़ के अब आपको ये चीज़ क्लियर हो गई, उन्होंने बिल्कुल करेक्ट टाइटल दिया है, क्योंकि उन्होंने हमेशा अपनी लाइफ को इतना फॉर ग्रांटेड लिया कि उन्होंने कभी इमेजिन ही कर पाए कि डेथ जैसा भी कुछ होता है, कि आप, मैं, हमारी कभी ना कभी डेथ होगी ही होगी। ठीक है, कभी ना कभी हर इंसान की इस धरती पर, इस अर्थ पे जितने भी लोग हैं उन सबकी कभी ना कभी डेथ होनी ही होनी है। हमेशा उन्होंने फुल फॉर ग्रांटेड लिया अपनी लाइफ को, उन्होंने कभी भी इस चीज़ को नहीं सोचा। मरने से किसको डर नहीं लगता? मुझे भी डर लगता है कि मैं भी कभी मरूंगी तो डर लगता है ना सोच के कि हम कभी मर जाएंगे, हम अपने से दूर हो जाएंगे। तो ये सब चीज़ें वो कभी नहीं सोचते थे। अब जब उनके लव्ड वन की डेथ हुई है तो अब वो इतना सोच पा रहे हैं, उन्हें शौक लग गया कि, कि उनकी लव्ड वन जो है वो चली गई हैं, अब वो उनसे नहीं मिल पाएंगे, उनके साथ मोशन, कुछ एक्टिविटीज़ वगैरह नहीं कर पाएंगे, उनके साथ घूम नहीं पाएंगे। तो ये सब चीज़ें इसमें हमें बोली गई है। ठीक है जी, इतना क्लियर है। अब इसके जो क्वेश्चन आंसर है थिंकिंग अबाउट द पोएम के, वो हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। आई होप आपको ये जो पोएम है, छोटी सी पोएम थी बिल्कुल, सिर्फ दो स्टेंजा की, वो आपको क्लियर हो गई होगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you so much for watching, bye bye.